जैसे कि फ्रेंड आपको पता ही होगा कि इस टाइप की जो lithium ion battery होती है, इस बैटरी को चार्ज करने के लिए मार्केट में ये अलग से टीपी चालीस छप्पन मॉड्यूल मिलता है। लेकिन आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी लोकल मार्केट में ये मॉड्यूल नहीं मिल रहा है तो किस तरीके से बिना मॉड्यूल के भी आप अपनी इस टाइप की बैटरी को अच्छे तरीके से चार्ज कर पाओगे। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए फ्रेंड, इस बैटरी को अच्छे तरीके से चार्ज करने के लिए आपको क्या करना है, आप टाइप की कोई भी पुरानी या ख़राब बैटरी ले लेनी है जो कि आपके यूज लायक ना हो। और इस बैटरी से हमें क्या करना है, ये इसके अंदर हमारा सर्किट लगा होता है, उस सर्किट को हमें निकालना है। तो सर्किट निकालने के लिए देखिए फ्रेंड, आपको बिल्कुल प्यार से निकालना है, क्योंकि अगर इसकी वायर टूट गई तो वहाँ पे आप सोल्डरिंग नहीं कर पाओगे। तो इस तरीके से यहाँ पे देखिए इसके कवर को हम हटाएंगे। ये देखिए मैंने इसके कवर को हटा दिया और इस तरीके से हम आराम से देखेंगे। देखिए एक साइड से हमने हटा दिया, बस इतना ही हमें करना है। और उसके बाद हमें लेना है कोई भी पतली चीज़ या ओपनर वगैरह ले सकते हो, जैसे कि मेरे पास ये चिमटी है। तो इसकी मदद से हम क्या करेंगे, इसको धीरे धीरे थोड़ा सा उठाएंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसको उठा लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे इस बैटरी से मैंने इस बीएमएस सर्किट को निकाल लिया है। अब इसे हमें क्या करना है, देखिए इसके अंदर एक चीज़ आपको ध्यान देनी है, प्लस माइनस। तो यहाँ पे ये जो पहला वाला पॉइंट है ये हमारा प्लस का है, ये प्लस का है और ये माइनस का है। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, इस साइड में एक रेड वायर जोड़ेंगे और इस साइड हम एक ब्लैक वायर जोड़ेंगे। तो मैं जोड़ लेता हूँ एक बार। ये देखिए यहाँ पे रेड और ब्लैक वायर को मैंने जोड़ लिया है। अब इस बीएमएस सर्किट को हमें इस बैटरी के अंदर लगाना है। तो बैटरी के अंदर देखिए ये हमारा माइनस साइड होता है, ये हमारा प्लस साइड होता है। तो यहाँ पे हमें वायर को जोड़ना है। ये जो माइनस वाली वायर है ये हम यहाँ पे जोड़ेंगे, जो प्लस वाली वायर है इसको हम यहाँ पे जोड़ेंगे। लेकिन इसके अंदर क्या है, इस बैटरी के अंदर काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम रहती है कि वो सोल्डरिंग नहीं कर पाते। तो यहाँ पे सोल्डरिंग करने के लिए आपको क्या करना है, अगर आप डायरेक्ट इसके अंदर सोल्डरिंग करोगे, ये देखिए मैं आपको दिखा दूँ, काफ़ी सारे लोग ऐसे ही करते हैं। इस तरीके से देखिए यहाँ पे डायरेक्ट सोल्डरिंग करते हैं। ये वायर हम यहाँ पे मेल्ट करा लें, उसके बावजूद भी ये जो हमारा सोल्डर वायर है यहाँ पे पकड़ेगा नहीं, इस तरीके से हल्का सा पकड़ता है, इस तरीके से छोड़ देता है अपनी पकड़ को। ये देखिए इस तरीके से छूट गया है। तो यहाँ पे आपकी जो सोल्डर वायर है इसके अंदर चिपक जाए, इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए हमें क्या करना है, इस टाइप से देखिए कोई भी ब्लेड ले लेना है, इसको हम हटा देते हैं। ये देखिए आराम से उतर गया। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इस टाइप का कोई भी चिमटी या पेचकस या ब्लेड कुछ भी ले लो, इसके ऊपर हमें पहले स्क्रैच कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम स्क्रैच करेंगे, जहाँ पे भी आपको सोल्डरिंग करनी है वहाँ पे आपको ऐसे स्क्रैच करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे स्क्रैच कर लिया और इसके अंदर देखिए निशान पड़ गया, ठीक है। अब निशान पड़ने के बाद अब हमें क्या करना है, हल्की सी पेस्ट लगानी है। पेस्ट लगानी भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप पेस्ट नहीं लगाओगे तो भी नहीं होगा। तो यहाँ पे हमने इस तरीके से यहाँ पे पेस्ट लगा दी है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, अपना आयरन लेना है। याद रखना है कि आपका आयरन कम से कम 25 वाट का हो और आपके घर पे लाइट भी फुल होनी चाहिए, तभी आपका आयरन प्रॉपर गर्म होगा, तभी इसके अंदर सोल्डर वायर रुकेगी, नहीं तो रुकेगी नहीं। तो इस तरीके से पहले हमें वायर को ऐसे बिट पे ही मेल्ट करवा लेना है। इस तरीके से देखिए करा लिया हमने। अब उसके बाद जहाँ पे हमने स्क्रैच करा था वहाँ पे इस तरीके से हम रख देंगे। देखिए इस तरीके से हम रखेंगे, थोड़ी देर आपको ऐसे रखना है और हल्का सा हिला देना है। ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सोल्डर वायर की पकड़ हमारी ईजिली यहाँ पे बन गई है। अब ये निकलेगा नहीं, ये अच्छे तरीके से इसकी पकड़ बन गई है। इसी तरीके से आपको इस साइड में भी करना है, जिस भी बैटरी के अंदर करना है तो आपको स्क्रैच करके पेस्ट लगा के फिर यहाँ पे सोल्डरिंग करनी है, तो यहाँ पे सोल्डरिंग हो जाएगी। तो अब मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसको जोड़ लेता हूँ प्लस माइनस देख के। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने इस बीएमएस सर्किट को लगा लिया है। तो बीएमएस सर्किट लगने के बाद अब हमें क्या करना है, अब हमें लेना है इस टाइप का चार्जिंग कनेक्टर। और ये कनेक्टर आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे पाँच से दस रुपए के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगा। अब इसके अंदर देखिए पीछे की तरफ हमारी दो लेग है। अब इसके अंदर कोई निशानी नहीं दे रखी, प्लस वाली लेग कौन सी है, माइनस वाली कौन सी लेग है, और दोनों लेग बराबर है। तो यहाँ पे हमें ये पता करना है सबसे पहले कि इसके अंदर प्लस वाली लेग कौन सी, माइनस की कौन सी है। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हम चार्जर से इसको सप्लाई देंगे, या आप कोई भी चार्जर ले सकते हो। चार्जर से मैंने सप्लाई दी। अब उसके बाद यहाँ पे हम अपना मल्टीमीटर यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास मल्टीमीटर है, और मल्टीमीटर को हम कहाँ पे रखेंगे, डीसी बीस वोल्टेज पे। ये मैंने सेट कर दिया। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, हम क्या करेंगे, इस तरीके से एक लेग को हम यहाँ पे रखते हैं, दूसरे को यहाँ पे रखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड कि यहाँ पे वोल्टेज तो आ रही है 5.4 के आसपास, लेकिन माइनस का सिंबल भी आ रहा है। ये देखिए माइनस का सिंबल आ रहा है, इसका मतलब हमने प्रो वोल्टेज पकड़ी है। तो इसको हम इस तरीके से लगा के देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, अब यहाँ पे माइनस का सिंबल हमारा हट गया है और 5.3 के आसपास वोल्टेज शो कर रहा है। तो इससे हमें क्या पता चला कि ये वाली जो लेग है ये हमारे प्लस की है और ये वाली लेग हमारी माइनस की है, क्योंकि रेड वाली प्रोब को हमने जब यहाँ पे लगाया और ब्लैक को यहाँ पे लगाया तो यहाँ पे माइनस का निशान नहीं आ रहा। तो इस तरीके से आप प्लस माइनस पता करोगे। और इस प्लस वाले लेग को मैं हल्का सा मोड़ देता हूँ ताकि पहचान बनी रहे। ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो चार्जिंग कनेक्टर है इसके अंदर हमें एक रेड रंग की एलईडी लगानी है, जो कि तीन एम एम की एलईडी होती है, डेढ़ वोल्टेज पे काम करती है। तो अगर इसको हम डायरेक्ट इसके साथ में लगा देंगे तो क्या होगा कि ये एलईडी हमारी फ्यूज हो जाएगी। तो ये एलईडी फ्यूज ना हो तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक वन के का क्वार्टर वाट का रेजिस्टेंस लगाएंगे। अब रेजिस्टेंस के अंदर कोई भी प्लस माइनस नहीं होता, जबकि ये जो हमारी एलईडी होती है इसके अंदर प्लस माइनस होता है। आप देख सकते हो एक लेग हमारी बड़ी है, एक लेग छोटी है, छोटी वाली लेग माइनस की, बड़ी वाली लेग हमारी प्लस की। तो इस रेजिस्टेंस को हम किसी भी एक लेग के भी लगा देते हैं, जैसे कि मैं इसको प्लस के साथ में लगाऊंगा तो यहाँ पे मैं फटाफट इसके साथ में सोल्डरिंग कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने प्लस वाली लेग की जगह पे रेजिस्टेंस लगा लिया है। अब हमें क्या करना है, इसको हमें इस कनेक्टर के साथ में जोड़ना है। तो मैंने देखिए प्लस वाली लेग को मोड़ दिया था, तो ये वाली जो रेजिस्टेंस वाली लेग है इसको हम इसके साथ में लगाएंगे और ये जो हमारी माइनस वाली लेग है इसके साथ में लगाएंगे। तो मैं फटाफट यहाँ पे इसके कनेक्शन कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने इस रेड रंग की एलईडी को लगा लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, उसके बाद हमें एक डायोड की ज़रूरत पड़ेगी और मेरे पास ये जो डायोड है इसका नंबर है आई एन चार हज़ार सात, जो कि किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे एक से दो रुपये के अंदर आपको मिल जाएगा। अब इस डायोड के अंदर क्या होता है फ्रेंड कि एक साइड हमारी सिल्वर पट्टी होती है, एक साइड हमारा ब्लैक साइड होता है। तो जो सिल्वर वाली साइड होता है ये हमारे डायोड का कैथोड होता है और जो ब्लैक वाली साइड होता है, ये डायोड का हमारा एनोड होता है। तो हमें क्या करना है, ये जो डायोड है इसके अंदर देखिए ये जो हमारी प्लस वाली लेग है, ये वाली, ठीक है, ये हमारी प्लस की लेग है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इसको इस साइड से जोड़ना है। ये देखिए इस साइड से हम जोड़ेंगे एनोड वाली साइड से। देखिए ब्लैक वाली साइड हमारी यहाँ पे रहेगी और सिल्वर वाली आगे निकल जाएगी। तो इस तरीके से हम इसको जोड़ देंगे। तो मैंने इस डायोड को भी जोड़ दिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, रेड और ब्लैक कलर की वायर लेनी है। तो रेड वाली वायर को यहाँ पे जोड़ेंगे और ब्लैक वाली वायर को यहाँ पे जोड़ेंगे। देखिए यहाँ पे ब्लैक और रेड वाली वायर को मैंने जोड़ दिया है। अब ये जो दो वायर है इसको देखिए यहाँ पे हमें जोड़ना है और इसके अंदर आपको ध्यान देना है। जैसे कि ये वाला जो पॉइंट है ये हमारा है प्लस का और दूसरे पॉइंट को आपको छोड़ के तीसरा वाला हमारा माइनस का है। तो यहाँ पे हमें इस वायर को डायरेक्ट यहाँ पे जोड़ देना है। तो मैं फटाफट यहाँ पे जोड़ लेता हूँ। देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने चार्जिंग कनेक्टर की प्लस माइनस वाली वायर को भी जोड़ दिया है। तो यहाँ पे हमारे कनेक्शन हो गए और उसके बाद एक वायर के अंदर मैंने चिमटी लगा के देखिए बैटरी के माइनस और प्लस के साथ में जोड़ दिया है, ताकि अगर हमें कोई चीज़ चलानी हो तो हमें बार बार इसे हटाना ना पड़े, यहीं से हम चला सकें। तो यहाँ पे देखिए एक बार मैं आपको इस बैटरी को चार्ज करके दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए जब हम इसको चार्ज करेंगे तो यहाँ पे ये रेड लाइट जलेगी हमारी। ये देखिए इस तरीके से अब ये बैटरी हमारी चार्ज हो रही है। तो इस तरीके से आपको इसे चार्ज करना है और उसके बाद जैसे कि बैटरी हमारी चार्ज है फिलहाल, तो अगर ये चार्ज है आपको यूज़ करना है तो इस चिमटी से आप यूज भी कर सकते हो। यहाँ पे देखिए बैटरी का जो प्लस है प्लस के साथ और बैटरी का माइनस को माइनस के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल बढ़िया तरीके से ये यहाँ पे ये काम कर रही है। तो इस तरीके से फ्रेंड अगर आप भी किसी पुरानी बैटरी का बीएमएस लगा के ऐसे चार्जिंग सर्किट बना के बैटरी को चार्ज करोगे, आपकी जो बैटरी है ये जल्दी से कभी भी ख़राब नहीं होगी और लंबे टाइम तक आप अपनी बैटरी को यूज कर पाओगे। तो इस तरीके से भी फ्रेंड आप जुगाड़ लगा सकते हो और अगर आपके पास ये जुगाड़ ना मिले, आपको ये मिल रहा है तो आप इसे भी यूज कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।